हेलो फ्रेंड्स, आज इस Video में मैं यह बताने वाला हूं कि आप अपने Absher Account का Mobile Number कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अब आपको यहाँ पे सर्च बार में Absher login type करके सर्च कर लेना है। इसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे यूज़र रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे न्यू यूज़र का एक प्लेटफॉर्म नज़र आ रहा है, तो आपको यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सबसे ऊपर देख सकते होंगे कि थ्री या फोर लाइन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। अब यहाँ पे आप अपने Absher Account का यूज़र नेम या, या इकामन नंबर को इंटर करना है। इसके बाद पासवर्ड और ये इमेज कोड को इंटर करके आपको सिंपली लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे Absher Account से जो भी नंबर रजिस्टर्ड है उस Mobile Number पे आपको एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा फोर डिजिट का, उसको आपको यहाँ पे इंटर करके लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने Absher Account का होम पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे ऊपर थ्री डॉट का एक निशान दिखाई दे रहा होगा आपको, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे यूज़र इंफॉर्मेशन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो अब आपके सामने एक मैसेज आ रहा है, to update your profile press edit. आप यहाँ से ईमेल एड्रेस और Mobile Number को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम एडिट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ से हम अपने Mobile Number को चेंज कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस को इंटर करना है और कंफर्म ईमेल एड्रेस में सेम ईमेल एड्रेस एड्रेस को देना है। इसके बाद आपको अपना नया Mobile Number देना है जो कि जो कि आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं, वो अपने नए वाले Mobile Number को यहाँ पे इंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इमेज कोड को इंटर करना है और इंटर करने के बाद आपको नीचे एक सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक। लेकिन आपको क्लिक करने से पहले आप अच्छी तरह से अपना ईमेल आईडी और Mobile Number को अच्छी तरह से आप चेक कर लें कि आपने सही इंटर किया है कि नहीं। एक बार अच्छी तरह से चेक करने के बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। तो अब आप नीचे यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एक वेरिफिकेशन कोड जो कि आपके नए वाले Mobile Number पे जाएगा, तो वो फोर डिजिट नंबर को आपको यहाँ पे इंटर करके सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आप नए नंबर दिए हैं वहाँ पे सेम नंबर पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा, आपको यहाँ पे इंटर करके आपको सेव कर देना है। मैसेज आने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो आप भी थोड़ा सा वेट कर लें। जैसे ही मैसेज आएगा आपको यहाँ पे इंटर करके सेव कर देना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मैसेज आ गया है, your account information has been successfully update. तो अब आपका Mobile Number और ईमेल आईडी सक्सेसफुली एडेड हो गया है। तो ऐसे आप भी अपने Mobile Number को चेंज कर सकते हैं।